दोस्तों, कोई भी कार्य हमें तब तक असंभव लगता है जब तक हम उसको पूरा ना कर ले। मगर एक बार वो पूरा हो गया तो हम उससे भी आगे जाने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पर और आज हम बात करेंगे एक महान व्यक्ति के बारे में जो भारत के सबसे योग्य व्यक्ति हैं, जिन्होंने अपने योग्यता के प्रयास से महान उपलब्धियों को हासिल करते हुए सफलता प्राप्त की। चलिए आप बताइए, आपके पास कितनी डिग्रियाँ हैं? मैं पक्का कह सकता हूँ कि आपके पास दो या तीन से ज़्यादा डिग्री नहीं होंगी। अगर वो होंगी तो एक जैसे सब्जेक्ट की होंगी या आपस में कोई ना कोई संबंध होगा। क्या आप सोच सकते हैं कि एक व्यक्ति डॉक्टर, वकील, MBA, IPS, IAS, विधायक, सांसद, पेंटर, फोटोग्राफर, अभिनेता हो सकता है? लेकिन आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि एक व्यक्ति ने ये सारी सफलताएँ हासिल की और भारत के सबसे योग्य व शिक्षित व्यक्ति बन गए। उन्होंने 1973 से 1990 तक बयालीस यूनिवर्सिटीज़ में एग्ज़ाम देते हुए 20 डिग्रियाँ हासिल की। ज़्यादातर परीक्षाओं में उन्होंने फर्स्ट क्लास में अपनी डिग्रियाँ प्राप्त की और उन्हें Gold Medal भी मिला। ये कहानी है India most qualified person doctor Shrikant Jichkar की, जिन्होंने अपने अभूतपूर्व ज्ञान की बदौलत ये उपलब्धियाँ हासिल की। इनसे उन सबको प्रेरणा लेनी चाहिए जिन्हें एक डिग्री लेने में बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। Dr. Shrikant Jichkar का जन्म 14 सितंबर उन्नीस सौ चौवन में Nagpur में हुआ। उनका जन्म एक अमीर मराठा परिवार में हुआ और शुरू से ही उनकी रुचि पढ़ाई में बहुत ज़्यादा थी। उनकी अपनी एक निजी लाइब्रेरी थी जिसमें करीब बावन हज़ार किताबें थी। उनका नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भारत के सबसे ज़्यादा शिक्षित व्यक्ति के नाम से दर्ज है। जो डिग्रियां उन्होंने प्राप्त की उनके नाम हैं MBBS, MD, LLB, LLM in international law, DBM, MBA, bachelor in journalism, MA public administration, MA sociology, MA economics, MA Sanskrit, MA history, MA English literature, MA philosophy, MA political science, MA ancient Indian history, culture and archaeology, MA psychology और उन्होंने एक highest degree in university doctorate in literature Sanskrit में प्राप्त की। और इतनी छोटी सी उम्र में इतनी सारी पढ़ाई करने के बाद, डिग्रियां पाने के बाद उन्होंने IPS की तैयारी शुरू कर दी और उनका सिलेक्शन Indian police service में हो गया, लेकिन उन्होंने उसे ज्वाइन नहीं किया। उसके बाद वो सबसे प्रेस्टिजियस एग्ज़ाम IAS की तैयारी में जुट गए और उसे पास करके वो IAS बन भी गए, मगर चार महीनों के बाद उन्होंने रिजाइन कर दिया। उसके बाद मात्र 25 साल की उम्र में वो 1980 में राजनीति में आए और महाराष्ट्र विधानसभा के सदस्य बन गए और 25 साल की उम्र में विधायक बनने वाले वो पहले नेता बने और मंत्री रहते हुए उनके पास एक वक्त में 14 विभाग थे। कुछ सालों के बाद वो राज्यसभा के मेंबर भी बन गए। इस तरीके से वो उन्नीस सौ बानवे से अट्ठानवे तक सांसद भी रहे। उन्होंने उन्नीस सौ बानवे में Nagpur में एक स्कूल की स्थापना भी की।
और उनके साथ साथ उनको फोटोग्राफी का भी शौक था, वो आध्यात्मिक प्रवचन भी देते थे। 2 जून 2004 में 50 वर्ष की उम्र में उनका एक सड़क दुर्घटना में निधन हो गया। इस तरीके से एक महान युग का अंत हो गया, क्योंकि जो Dr. Shrikant Jichkar ने हमारे देश को दिया, वो हम कभी नहीं भूल पाएँगे। इसीलिए आप इस वीडियो को सबको दिखाएँ कि Dr. Shrikant Jichkar जैसे लोग भी हमारे भारत में पैदा हुए थे, जिन्होंने हमारे देश का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि हम चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं। Dr. Shrikant Jichkar ने छोटी सी उम्र में 20 डिग्री हासिल की। उसके बाद विधायक, सांसद रहते हुए, मंत्री रहते हुए उन्होंने देश की सेवा भी की। और ऐसा लगता है कि अभी तक उनका रिकॉर्ड कोई नहीं तोड़ पाया है और शायद ही आगे कोई तोड़ पाए।